ईशा और समर्थ की बढ़ती नजदीकियों से परेशान हुए ईशा के पेरेंट्स। ईशा के पेरेंट्स चाहते हैं ईशा को वापस घर बुलाना। क्या पेरेंट्स की वजह से Isha Malviya को लेना पड़ेगा बिग बॉस के घर से इमरजेंसी एग्जिट? जी हाँ, क्या है पूरी खबर, चलिए बताते हैं आपको आज की इस वीडियो के अंदर। दरअसल बिग बॉस सीजन 17 के सेट पर जब से समर्थ जुरेल की एंट्री हुई है, तब से Isha Malviya, समर्थ और अभिषेक के बीच में एक बहुत ही बड़ा लव ट्रायंगल देखा जा रहा है, जो कि काफी हाई वोल्टेज ड्रामा क्रिएट कर रहा है, जिसकी वजह से ईशा को घर के अंदर और घर के बाहर भी पूरी तरीके से नेगेटिविटी का सामना करना पड़ रहा है, जबकि यहाँ सारी गलती ईशा की नहीं है। फिर भी सलमान खान ईशा को फटकार लगाते हुए नजर आए और जिस तरीके से ईशा रोते हुए नजर आई है, ईशा के पेरेंट्स पूरी तरीके से टूट गए हैं। और इस बात का खुलासा करते हुए नजर आ रहे हैं उडारिया के सेट पर ईशा के को एक्टर रहे लोकेश भट्ट। लोकेश भट्ट बताते हैं कि ईशा के वो काफी करीब हैं और ईशा की फैमिली से भी उनकी बातचीत होती रहती है। ईशा और लोकेश साथ में ही घर आया जाया करते थे। लोकेश इस बात का खुलासा करते हुए नजर आए हैं कि जिस तरीके से सलमान की डांट के बाद ईशा रोते हुए नजर आई, ये सब देखकर ईशा के पेरेंट्स भी रो पड़े। ईशा के पेरेंट्स बेहद दुखी है। ईशा के पेरेंट्स को इस बारे में नहीं मालूम था कि समर्थ ईशा के बॉयफ्रेंड है और ये सब जान के ईशा के पेरेंट्स दुखी भी हैं और ये चाहते हैं कि बिग बॉस के घर से अब ईशा वापस आ जाए और किसी भी तरीके से वो अपने साथ ईशा को रखे और ईशा को समझाए, क्योंकि ईशा में अभी इतनी समझ नहीं है। वेल, जहां लोकेश ये सारे खुलासे करते हुए नजर आए हैं, वहीं इस बात को पूरी तरीके से क्लियर करते हैं कि लोकेश और ईशा एक दूसरे को डेट नहीं कर रहे हैं। वेल, इस पे आपकी क्या राय है? क्या वाकई ही ईशा को बिग बॉस के घर से एग्जिट लेनी चाहिए? हमें कमेंट्स के जरिए जरूर बताएं और साथ ही ऐसे और तमाम खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।